नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 29 ऑफ सितंबर 2023 के बारे में। 29 सितंबर 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के इस दिन में कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आपको इस दिन को बहुत ज्यादा अच्छा बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के मैसेज ऑफ द डे के बारे में। आज के दिन का महत्वपूर्ण संदेश आप सभी के लिए क्या है? देखिए, हम सभी हमेशा कहीं ना कहीं किसी न किसी से उलझ जाते हैं, कभी कोई आर्ग्यूमेंट हो जाता है और कभी विवाद थोड़ा सा बढ़ जाता है। विवाद एक लिमिट तक रहे तब तक बहुत अच्छा रहता है, बट विवाद जब बदले की भावना में आ जाए तो वो आपके लिए काफी ज्यादा नुकसानदेह बन जाता है, क्योंकि आप दिन रात उस व्यक्ति से या उस चीज के लिए बदले की भावना में जीना शुरू कर देते हैं और उसकी वजह से आप अच्छी चीजों की तरफ फोकस करना, पॉजिटिव चीजों की तरफ फोकस करना छोड़ देते हैं। और एक बार जब ऐसा शुरू होता है तो उसकी वजह से आपको अपने जीवन में कई तरह के नुकसान देखने को मिलते हैं। मतलब कि किसी और को नुकसान पहुंचाने के चक्कर में आप इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं अपना ही नुकसान कर रहे होते हैं, बट जाने अनजाने हमें ये चीज़ पता नहीं चल पाती और उसकी वजह से हम इसे बहुत आसानी से नहीं समझ पाते, क्योंकि हमारा सारा फोकस होता है सामने वाले को नुकसान पहुंचाने के लिए। हमेशा एक चीज़ ध्यान रखिए, सबसे पहले अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश करिए, अपने बारे में अच्छा सोचने की कोशिश करें और दूसरों को माफ़ करने की प्रवृत्ति रखें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज का दिन भी कुछ इसी तरह का है। पूर्णिमा की समाप्ति रहेगी, श्राद्ध पक्ष की शुरुआत रहेगी और श्राद्ध पक्ष एक ऐसा समय होता है जहां पर हम अपने पितरों से, अपने पूर्वजों से माफी मांगते हैं और उन्हें मुक्ति दिलाने के लिए उनके लिए कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं और उनसे आशीर्वाद की प्राप्ति की उम्मीद रखते हैं। साथ ही साथ पूर्णिमा का जो दिन होता है वो रोशनी बिखेरने वाला दिन होता है, अंधेरे में उजाले का काम करता है और सबके जीवन में प्रकाश लाने का काम करता है। इस वजह से ये दोनों जो दिनों का संयोग एक ये बन रहा है आज, ये बहुत ज्यादा अद्भुत संयोग यहां पर देखने को मिलेगा। पूर्णिमा पर विशेष उपाय क्या करने हैं उसका वीडियो मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है। भाद्रपद पूर्णिमा के नाम से एक पूरा प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, उसे देख लीजिएगा और पूर्णिमा के सारे उपाय समय रहते कर लीजिएगा ताकि आपको कोई भी नुकसान ना हो और आप समय रहते अच्छी चीजों की तरफ इन्वॉल्व होकर के अपने आप को पॉजिटिव डायरेक्शन में देख पाएं।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कि कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी को करनी है जो आज के दिन में काफी ज्यादा विशेष रहेंगी। सबसे पहले बात कर लेते हैं गोल्डन विश टाइम के बारे में, एक ऐसा समय जो इस पूरे दिन को आपके लिए बैलेंस कर देगा। आज दोपहर का समय तीन बजकर पांच मिनट से लेकर के चार बजकर पंद्रह मिनट तक का समय, मतलब कि three zero five to four fifteen P M तक का समय जो रहेगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा समय रहेगा। इस समय में आप कोई भी ज़रूरी काम करें, आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। खासकर इस समय में फाइनेंशियली चीज़ों को बैलेंस करने की कोशिश करिएगा और अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करिएगा। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा जाता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो ये जो दिन रहेगा, इस दिन में किसी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं, किसी से मुलाकात करनी है, कोई मीटिंग अगर आपको करनी है, तो आप pink colour, light pink colour या फिर व्हाइट कलर और या फिर लाइट येलो कलर आप पहन सकते हैं। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा खास रहेंगे। आज के दिन में आप सभी को दो महत्वपूर्ण उपाय जरूर करने हैं जो आपके लिए रहेंगे विशेष। नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज अपने घर के आंगन में जो भी आपके तुलसी का पौधा है वहां पर एक घी का दिया जरूर प्रज्वलित करिएगा। ये सुबह या शाम आप किसी भी समय कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आज के दिन में रात को सोते समय आप सभी को अपने सिरहाने पर पिलो के नीचे एक इलायची रखनी है और अपने जहां पर भी आप सोते हैं वहां पर लेफ्ट हैंड साइड पर एक तांबे का लोटा जल से भरकर जरूर रखिएगा। अगले दिन उठ करके आप सभी क्या करेंगे, इस इलायची को और उस तांबे के जल को किसी पौधे में प्रवाहित कर दीजिएगा। यह आपके लिए कई सारी परेशानियों का इलाज रहेगा, कई सारी परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आज क्योंकि पूर्णिमा और श्राद्ध का संयोग है और आप सभी के लिए एक और अच्छा उपाय बताता हूं, अगर पॉसिबल हो पाए तो आज केसर युक्त खीर अपने घर पे बनाएं और कन्याओं को भोजन पे बुलाएं और कन्याओं को भोजन कराइएगा। ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। कन्याओं का आशीर्वाद जब आपको मिलेगा तो आपके लिए कई सारी परेशानियों का हल निकलता हुआ नजर आएगा। आज का दिन फाइनेंशियल ट्रबल बहुत ज़्यादा है, फाइनेंशियली अपने आप को काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल महसूस कर रहे हैं, तो अपने घर के मंदिर में आप एक इलायची रख दीजिएगा और इलायची के साथ साथ कुछ मिश्री के दाने वहां पर रख दीजिएगा और उसके बाद शाम के समय या अगले दिन आप क्या करिएगा, इस इलायची को अपने पॉकेट में रखिएगा और मिश्री के दानों को आप प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लीजिएगा। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देने वाला समय रहेगा और आपके लिए हैप्पीनेस वाला लाने वाला समय रहेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है। आज के दिन में एंजल नंबर की यहाँ पर बात करें तो नंबर भी बहुत ज़्यादा विशेष है, नोट कर लीजिएगा प्लीज़, 2323। बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत पॉजिटिव नंबर है, बहुत एनर्जेटिक नंबर है और आज के दिन में ये नंबर आपके लिए डेफिनेटली बहुत अच्छे रिजल्ट लाने का काम करेगा।
आज के दिन में कौन सा अफर्मेशन आपको इस्तेमाल करना है जो आपके लिए रहेगा बेहद खास, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का अफर्मेशन जो आपके लिए रहेगा बहुत अच्छा, I the more I focus on joy the more money I will make. The more focus on joy the more money I will make. Definitely आप ये कहना चाह रहे हैं कि जितना आप अपने आप की खुशी के ऊपर फोकस करेंगे उतना ही आपके लिए आपका पैसा आपके पास आता हुआ नजर आएगा। मतलब कि खुश रहेंगे तो पैसा अच्छा आएगा, दुखी रहेंगे तो पैसा कम आएगा। सो इन शॉर्ट हमें खुश रहने की कोशिश करनी है। इसीलिए जब जब आज मन में थोड़ी सी उदासी हो आप इस सेंटेंस को बोल दीजिएगा, the more I focus on joy the more money I will make, and definitely ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा जाता हुआ नजर आता है। आने वाले साल में कई तरह के अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, कई अपॉर्चुनिटीज आपको देखने को मिलेगी। खासकर प्रॉपर्टी से रिलेटेड चीज़ें बहुत अच्छी दिखाई देती हैं। कहीं ना कहीं आपको अपनी पसंद का प्रॉपर्टी देखने का मन ज़रूर करेगा और आप अपनी पसंद की प्रॉपर्टी ज़रूर खरीद सकते हैं। इस तरह के योग बनेंगे। इसके अलावा आप सभी को मदर का थोड़ा सा ध्यान रखना है, माता जी की सेहत का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। उन्हें किसी तरह से कोई परेशानी हो सकती है जो आपके लिए थोड़ी सी परेशानी बन सकती है। इसके अलावा ओवरऑल सारी चीज़ें बैलेंस दिखाई देती हैं। सो ये दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है। दिन कई तरह के शुभ संयोगों के साथ बना हुआ है और इस दिन को अच्छा करने के लिए ये सारी Remedies आप इस्तेमाल करिएगा जिससे कि आपको भी फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा अगर आप पुणे से हैं, नवी मुंबई से हैं या मुंबई से हैं तो मैं आ रहा हूं आपके अपने शहर में और बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी। डिटेल्स आपको स्क्रीन पर मिल रही होंगी। WhatsApp पर मुझे मैसेज कर दीजिएगा, आगे की सारी जानकारी आपको WhatsApp पर मिल जाएगी। धन्यवाद।